हेलो नमस्कार दोस्तों, अष्टकवर्ग एप्लीकेशन सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये वीडियो मेरा एलेवेंथ वीडियो है इन अष्टकवर्ग सीरीज, मगर मैं इसको सबसे पहले रिलीज कर रहा हूँ। आप सभी प्रीवियस टेन वीडियोस आप प्लेलिस्ट में जाइएगा मैंने मेरे चैनल पर और अष्टकवर्ग की पूरी प्लेलिस्ट को आप देखिएगा। जो भी लोग वैदिक एस्ट्रोलॉजी से प्रेडिक्शन नहीं दे पाते और इधर उधर भटक रहे हैं, केपी सीखने की कोशिश कर रहे हैं, भृगुनंदी नाड़ी सीखने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनके लिए मेरी एडवाइस है कि वो अष्टकवर्ग सीरीज को शुरू से देखें और इसे सीखें। इसके अंदर बहुत ही सटीक मैथमेटिकल फॉर्मूले दिए हुए हैं जिंदगी के सभी इवेंट को टाइम करने के लिए। अब वो 70 टू 80 परसेंट केसेस में एप्लीकेबल होंगे, 20 परसेंट केसेस में एप्लीकेबल नहीं होंगे। तो ज्योतिष की ऐसी कोई भी विधा नहीं है जो कि 70 परसेंट से ज़्यादा केसेस में एप्लीकेबल होती हो। आप कितने ही अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन जाए, मगर आपको प्रेडिक्शन जब आप देंगे तो आपका कॉमन सेंस काम करना चाहिए, क्योंकि कोई भी ऐसा सूत्र नहीं है। ये एक अथाह समुद्र है और समुद्र में से कुछ एक आप मोती ढूंढ कर लेकर आने की कोशिश कर सकते हैं, मगर अब सभी मोती आपको कभी नहीं मिल सकते। इसलिए आप एस्ट्रोलॉजी की जिस भी विधा पर काम कर रहे हैं उसे छोड़कर दूसरी तरफ जाने की कोशिश ना करें, क्योंकि आप भटकेंगे, आप कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं कर पाएंगे। जब आप तीन चार टेक्नोलॉजीज को, टेक्निक्स को मिक्स करने की कोशिश करेंगे तो आप कहीं पर भी नहीं पहुंचेंगे। तो आप जिस भी चीज को कर रहे हैं उसको थोड़ा फोकस होकर करें। और जो लोग बहुत ही सटीक प्रेडिक्शन देना चाहते हैं उनको मेरा एक एडवाइस है अपने एक्सपीरियंस के बेस पर कि अष्टकवर्ग की मेरी पूरी सीरीज को शुरू से आखिर तक देखें तो आप जरूर बिल्कुल सही प्रेडिक्शन करने में कामयाब होंगे। तो ये मेरा इलेवेंथ वीडियो है जिसको मैं सबसे पहले रिलीज करूंगा। वन टू टेन आप जरूर देख लें, तभी आपको ये समझ में आएगा। यहाँ पर मैं अब बात करूंगा पीरियड ऑफ सोरो, एग्नी और डिस्ट्रेस, मतलब आपकी जिंदगी में तकलीफें, परेशानियां कब आएंगी। तो हम अष्टकवर्ग के बेस पर बिल्कुल मैथमेटिकली कैलकुलेट करके मैं बताऊंगा आपको। तो यहाँ पर देखिए पीरियड ऑफ सोरो, एग्नी और डिस्ट्रेस में सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने एक पॉइंट लिखा हुआ है, total the number of bindus from lagna to sign occupied by Saturn. Saturn actually सभी परेशानियों का कारक माना जाता है एक इंसान की लाइफ के अंदर, तो परेशानियां देने वाला सैटर्न है। तो आप लग्न से शनि तक काउंट करें अष्टकवर्ग के बिंदुओं को। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये बिंदुओं को 337 लिखा हुआ है, कैसे काउंट किया हुआ है मैंने यहाँ पर एक अष्टक वर्ग बना रखा है। ये देखिए सर्वाष्टक वर्ग है एक नेटिव का। तो सर्वाष्टक वर्ग में जो सैटर्न है इस नेटिव की, आप ये कुंडली आपको अपीयर हो रही होगी, ऊपर की ये जन्म कुंडली है और नीचे की ये सर्वाष्टक वर्ग कुंडली है। तो इसके अंदर आप किसी भी मोबाइल ऐप के अंदर जाएंगे तो आपको सर्वाष्टक वर्ग मिल जाएगा। तो लग्न से काउंट करिए और शनि तक, सैटर्न तक, जिन सभी भावों के बिंदुओं को ऐड करते जाइए। जैसे यहाँ पे 25 है, उसमें 27 ऐड किया, 30 ऐड किया, मगर यहाँ पर शनि बारहवें भाव में है। तो सभी बिंदुओं को ऐड करना ही पड़ेगा आपको शुरू से आखिर तक, और इनका सम आएगा 337। तो सबको ऐड कर लिया। पहला रूल है, क्या करना है आपको, total the number of bindus from lagna to sign occupied by Saturn, in this case it is 337। तो सबसे पहले आप उन्हें काउंट करोगे बिंदुओं को, किसी और भाव में होता तो वहां तक जाकर आप उन्हें काउंट कर लेते। अब आपको सेकंड स्टेप में क्या करना है, जो भी सम आया उसको 7 से मल्टीप्लाई करना है। अब नोट करते जाएं, बहुत इजी टेक्निक है और इतनी एक्यूरेट और सटीक टेक्निक है कि और कोई तरीके से दुनिया की कोई एस्ट्रोलॉजी इन चीज़ों को इतना सटीक नहीं बता सकती। मल्टीप्लाई करेंगे इसको 7 से, तो 337 को 7 से मल्टीप्लाई किया या 2359 आया। अब आप इसे डिवाइड करेंगे 27 से, थर्ड स्टेप। तो फर्स्ट स्टेप में आपने लग्न से शनि तक के बिंदुओं को काउंट किया, फिर आपने इसको 7 से मल्टीप्लाई किया, डिवाइड करेंगे 27 से, तो 27 पर डिवाइड करने पर क्वोशेंट 87 आया और रिमाइंडर 10 आया। कैलकुलेटर से डिवाइड मत करना वरना रिमाइंडर नहीं मिलेगा, आपको डेसिमल्स में आ जाएगा तो रिमाइंडर नहीं मिलेगा। तो आपने 2359 को 27 से डिवाइड किया तो 87 क्वोशेंट आया और 10 रिमाइंडर आया। तो जो एक क्वोशेंट आया है आपको ईयर ऑफ ट्रबल्स बताएगा कि आपको लाइफ में किस ईयर में ट्रबल आएंगी और कब आएगी, वो पूरा डिटेल है। रिमाइंडर बताएगा आपको ये नक्षत्र। तो यहाँ पे क्या बताएगा, quotient gives age of sorrow, कब परेशानियां आएंगी, बहुत ज्यादा जो ट्रबल होंगी लाइफ के अंदर। And remainder gives number of nakshatra through which Saturn will transit will give period of distress. जब 10 नंबर के नक्षत्र से इस नेटिव की कुंडली में 10 नंबर नक्षत्र से शनि ट्रांजिट करेगा तो इस लाइफ, इस पर्सन की लाइफ के अंदर परेशानी आएंगी। और कौन से ईयर में आएंगी, 87th year of his life. तो इस तरीके से देखिए हमने उसकी एज भी बताई और वो पर्टिकुलर टाइम भी पिन पॉइंट कर दिया जब शनि 10 नंबर नक्षत्र से ट्रांजिट करेगा। इसी तरीके से इसी चीज को हम एक दूसरे वे में देखेंगे कि अभी जो मैंने आपको बताया था कि हमने लग्न से शनि तक के सर्वाष्टक बिंदुओं को ऐड किया था। अब रिवर्स ऑर्डर में शनि से लग्न तक के बिंदुओं को ऐड कर लीजिए, इसको बोलते हैं रिवर्स ऑर्डर। पहले मैं लग्न से ऐसे गए और शनि तक काउंट किया, अब शनि से लग्न तक, तो शनि या शनि 12वें भाव में है, उसमें 25 पॉइंट है और लग्न में 25 है, इन दोनों को ऐड कर लीजिए, ये 50 हो गए हमारे। तो हमने क्या करना है, now total the number of bindus in reverse order, 25 plus 25 50 हो गया। अगेन you multiplied by 7, तो 50 इंटू 7 350 हो गया। And then you divided by 27, 27 से डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ नक्षत्र जो होते हैं। क्वोशेंट देखिए यहाँ पे आ गया 12।
और रिमाइंडर आ गया 26। जब इसको मैं 27 से डिवाइड करूंगा तो क्वोशेंट 12 आएगा, रिमाइंडर 26 आएगा। इसका मतलब एज ऑफ डिस्ट्रेस होगी 12 ईयर। जो क्वोशेंट है वो एज देगा। When Saturn will transit through 26 nakshatra, उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र से जब सैटर्न ट्रांजिट करेगा, ईयर ट्वेल्थ ईयर में इसकी ट्रबल्स आएंगी, और उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र से जब भी शनि ट्रांजिट करेगा इस नेटिव को प्रॉब्लम्स आएंगी लाइफ के अंदर। तो एक तो ट्वेल्थ ईयर की एज में आएगी और दूसरा उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र से जब भी ट्रांजिट करेगा। आपको कोई भी और टेक्निक इतना सटीक विश्लेषण नहीं दे पाएगी, टाइम नहीं कर पाएगी। तो इस नेटिव के लिए आप कह सकते हो भाई साहब आपकी लाइफ में जब भी सैटर्न ट्रांजिट करेगा इन जनरल 10 नंबर नक्षत्र से, मघा से, तो आपकी लाइफ में ट्रबल्स आएंगी। उत्तर भाद्रपदा से करेगा तो ट्रबल आएंगी और लाइफ में बहुत बड़ी ट्रबल आएंगी 87 year of age and 12 year of age में। और देखते हैं हम next combination, period of happiness. अब आप इनकी लाइफ में कब हैप्पीनेस होगी, तो हैप्पीनेस का कारक या सभी तरीके की सुख सुविधाओं का, वैसे हम वीनस को मानकर चलते हैं, मगर जो गुरु है वो लाइफ की सभी भी मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का कारक होता है। तो पीरियड ऑफ हैप्पीनेस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, add points of each bhava from lagna to Jupiter. वहां पे हमने लग्न से सैटर्न के भावों का ऐड, ऐड किया था, यहाँ पे आप ऐड करिए पॉइंट ऑफ ईच भावा फ्रॉम लग्न टू जुपिटर, जुपिटर तक के करेंगे। तो हैप्पीनेस के लिए जुपिटर होगा लाइफ में, जिंदगी के अंदर जो सुख सुविधाएं हैं को मैं लग्जरी की वे में नहीं बोल रहा, आपके जीव मतलब लाइफ, आपके अंदर की जो जीवात्मा है उसको, उसका कारक एक्चुअल में जुपिटर है, जीव का कारक जुपिटर है। तो जीव को जो सुख या हैप्पीनेस देगा उसके लिए हम क्या करेंगे, लग्न से जुपिटर तक के बिंदुओं को ऐड करेंगे। अब इस केस में तो लग्न में ही जुपिटर बैठा हुआ है देखिए, तो आपको ऐड करने की जरूरत नहीं है, सीधा ये 25 आ गया। उसको हम 7 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये सिंपल फॉर्मूला है हर जगह पर। अनहैप्पीनेस देखनी है तो आप सैटर्न तक के बिंदुओं को उसको 7 से मल्टीप्लाई करेंगे, हैप्पीनेस देखनी है तो आप सैटर्न तक के बिंदुओं को 25 से मल्टीप्लाई करेंगे। वो सॉरी 7 से मल्टीप्लाई कर दिया हमने हैप्पीनेस देखने के लिए जुपिटर तक के बिंदुओं को, तो ये 175 हो गया। Now you divided by 27, तो 27 पर डिवाइड करने पर आपको 6 क्वोशेंट आ गया and R equal to 13 is the remainder. तो हम क्या करेंगे कि happiness in sixth year of age happiness होगी, और जुपिटर जब 13 नक्षत्र से ट्रांजिट करेगा, मतलब हस्त नक्षत्र से जब भी जुपिटर ट्रांजिट करेगा तब इस नेटिव की लाइफ में हैप्पीनेस होगी। तो आप इसको आप क्या कहोगे, आप पूरी लाइफ की आप बता सकते हो, जब भी जब भी जुपिटर इस पर्सन की कुंडली में जुपिटर जब भी हस्त नक्षत्र से ट्रांजिट करेगा तो एक बारह साल में ज़रूर एक बार हस्त नक्षत्र से जुपिटर ट्रांजिट करता है। आप कहोगे तब तक आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आएगी। तो थ्रू आउट लाइफ आप इसे बता सकते हो। और सिक्स ईयर ऑफ़ एज में आएगी। एक दूसरा तरीका होता है इस कुंडली पर यह एप्लीकेबल नहीं है। मैं बाद में कोई और एग्जांपल लेकर बताऊँगा। आप रिवर्स ऑर्डर में जहाँ भी जुपिटर प्लेस्ड है, वहाँ से लग्न तक के बिंदुओं को ऐड करेंगे। इस केस में क्योंकि लग्न में ही जुपिटर है, इसलिए ये एप्लीकेबल नहीं होगा। सपोज़ जुपिटर यहाँ होता टेंथ हाउस में तो हम पहले केस में लग्न से जुपिटर तक के बिंदुओं को ऐड करते हैं और ये प्रोसेस फॉलो करते हैं multiplying by seven and dividing by twenty seven फिर हम जुपिटर से लग्न तक के बिंदुओं को ऐड करते हैं और उनको ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती, सीधा ही 337 में से आप सब्ट्रैक्ट करोगे तभी भी वो बिंदु मिल जाएँगे, क्योंकि टोटल बिंदुओं का सम ऑलवेज 337 होता है। तो इस तरीके से हम period of happiness find out कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे मैरिज यूजिंग अष्टक वर्ग। तो ये जो मेथड है, ये इतना एक्यूरेट टाइम करने के लिए है, मगर इसमें आपको अष्टक वर्ग की नॉलेज जब तक नहीं है, आप इसको नहीं कर सकते। तो आप अष्टक वर्ग की मेरी पूरी सीरीज़ देखें और आप जब मैरिज को टाइम कर रहे हो किसी भी पर्सन के को, यहाँ पे मैं मंथ भी मैरिज का बताऊँगा किस तरीके से निकालेंगे तो इस टेक्निक को आप यूज़ कर कर बहुत सटीक और एक्यूरेट प्रेडिक्शन देने में कैपेबल हो पाएँगे। आप एक रियल एस्ट्रोलॉजर, ट्रू एस्ट्रोलॉजर बन पाएँगे इसकी हेल्प से। तो मैरिज यूजिंग अष्टक वर्ग ऑफ़ वीनस हम निकालेंगे। आपको मालूम है वीनस मैरिज का कारक है, तो अष्टक वर्ग ऑफ़ वीनस की हेल्प से हम इसको कैलकुलेट करने वाले हैं। तो वीनस का हम सबसे पहले बना लेते हैं, क्या करते हैं देखिए, इसमें शोध्य पिंड निकालना होता है हमें वीनस का। तो आपको शोध्य पिंड निकालना आना चाहिए। शोध्य पिंड का आप वीडियो पीछे जाकर देखें, उसमें हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले वीनस का भिन्नाष्टक वर्ग बनाना पड़ता है, नंबर वन, जिसे हम अष्टक वर्ग बोलते हैं। शोध्य पिंड निकालने के लिए भिन्नाष्टक वर्ग आपको किसी भी सॉफ्टवेयर के अंदर अवेलेबल होगा। अब आप उसमें त्रिकोण और एकाधिपति शोधन लगाएँगे। ये दो शोधन हमें लगाने पड़ेंगे वीनस के भिन्नाष्टक वर्ग के अंदर। दोनों तरह के शोधन लगाने के बाद हम एक्चुअली उसका शोध्य पिंड कैलकुलेट करते हैं। तो तीन स्टेप ध्यान से समझ लीजिए। किसी भी मोबाइल ऐप से जिस भी नेटिव का आप टाइम करना चाहते हो मैरिज, उसका अष्टक वर्ग निकाल लीजिए वीनस का, जिसको भिन्नाष्टक वर्ग बोलते हैं। उसमें एकाधिपति और त्रिकोण शोधन जो दो शोधन होते हैं वो लगाइए। किस तरीके से लगाते हैं उसके लिए आपको मेरी ये सीरीज देखनी पड़ेगी, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी कोई आसान काम नहीं है। आप सोचे कि हम एक फॉर्मूला कोई भी बता देगा और उससे हम प्रेडिक्ट कर पाएँगे, वो नहीं कर पाओगे आप। तो आप त्रिकोण और एकाधिपति शोधन लगाकर शोध्य पिंड निकालें इसका।
शोध पिंड निकाल लें। आफ्टर बोथ टाइप ऑफ शोधन we will find the शोध पिंड। और शोध पिंड निकालने के बाद हम एक फॉर्मूला डेवलप करेंगे। तो शोध पिंड यहाँ पर निकालना मैंने यहाँ पर बता रखा है और अर्लियर भी शोध पिंड किस तरीके से निकालते हैं वो मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि शोध पिंड हम किस तरीके से निकालते हैं। तो उसमें हम क्या करते हैं, बेसिकली दोनों शोधन होने के बाद, दोनों शोधन हम कर चुके हैं, तो राशियों में कितने कितने पॉइंट आए हैं वो मैंने पहले नंबर पर लिखा हुआ है। ये मैं आपको इसको यहाँ पर बता देता हूँ। ये बना हुआ है दोनों शोध करने के बाद, ये लाइक वन साइन में दो पॉइंट है, टू साइन में जीरो पॉइंट है, थ्री साइन में जीरो पॉइंट है, फोर साइन में वन पॉइंट है, ये सभी पॉइंट लिखे हुए हैं। शोध पिंड के दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है राशि पिंड और एक होता है ग्रह पिंड। तो राशि पिंड के लिए जो भी राशियों में पॉइंट आ रहे हैं इन्हें हम राशि गुणाकार पहले से डिसाइडेड है उससे मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए अगले पेज पर मैंने क्या लिखा हुआ है, पहली वाली राशि में ये राशि गुणाकार है, ये फिक्स है ऑलरेडी कि वन राशि में जितने भी पॉइंट होंगे उसको सेवन से मल्टीप्लाई करना है, टू राशि में जितने भी पॉइंट होंगे उसको टेन से मल्टीप्लाई करना है। इस तरीके से हम सब राशियों में जितने भी पॉइंट आ रहे हैं उन्हें इनसे मल्टीप्लाई करते हैं। अब यहाँ पर देखिए पॉइंट जो आ रहे हैं इस कुंडली के अंदर बना रखे हैं ऑलरेडी। दोनों शोधन करने के बाद वन राशि में टू पॉइंट है, टू राशि में जीरो पॉइंट है, तीन राशि में जीरो पॉइंट है। इस तरीके से इनके बेस पर मैंने अगले पेज पर ये शोध पिंड राशि पिंड निकाला है सबसे पहले। तो वन साइन में टू पॉइंट थे उसको सेवन से मल्टीप्लाई किया, फोर्टीन हो गया। टू साइन में जीरो पॉइंट थे उसको टेन से मल्टीप्लाई किया, जीरो हो गया। थ्री साइन में जीरो पॉइंट थे उसको एट से मल्टीप्लाई किया, जीरो हो गया। फोर साइन के अंदर वन पॉइंट था उसको इस फोर से मल्टीप्लाई किया जो राशि गुणाकार है, फोर आ गया। फाइव राशि में जीरो पॉइंट था उसको टेन से मल्टीप्लाई किया। इसके बाद सिक्स राशि में फोर पॉइंट थे उसको फाइव से मल्टीप्लाई किया। तो सभी राशियों में जो भी पॉइंट है उनको इन राशि गुणाकार से मल्टीप्लाई किया है और करने के बाद जो भी नंबर आए उन सभी को ऐड कर लिया और यहाँ पर ही ऐड करने पर 122 आ गया, जिसे हम राशि पिंड बोलेंगे। ये राशि पिंड हो गए। इसी तरीके से अब राशियों में जो ग्रह हैं उन ग्रहों को भी उनकी वैल्यू से मल्टीप्लाई करते हैं, जिसे ग्रह गुणाकार बोलते हैं। तो ग्रह गुणाकार क्या होता है, सन को फाइव से मल्टीप्लाई करना होता है, सन में जो भी पॉइंट है, जिस भी राशि में सन है उसको फाइव से मल्टीप्लाई करना होता है। मून है उसको फाइव से मल्टीप्लाई करना होता है, यहाँ पर ये मार्स को एट से करना होता है, मरकरी को फाइव से, जुपिटर को टेन से, वीनस को सेवन से, सैटर्न को फाइव से। इस कुंडली में जो प्लेनेट रखे हुए हैं टू साइन के अंदर यहाँ पर है जुपिटर, फोर साइन के अंदर यहाँ पर सैटर्न है, फाइव साइन के अंदर मार्स है, एट साइन के अंदर यहाँ पर मरकरी एंड सन है, नाइन साइन के अंदर यहाँ पर वीनस है और टेन साइन के अंदर मून है। ठीक है, तो वन साइन में कोई भी नहीं है, इसलिए वन साइन में जो भी पॉइंट आ रहे हैं उसे हमें किसी से मल्टीप्लाई नहीं करना। टू साइन में यहाँ पर देखिए जीरो पॉइंट है और टू साइन में जुपिटर है, उसको हम जुपिटर के लिए जो गुणाकार है एक्चुअल में वो टेन है, मगर टू साइन में जीरो पॉइंट है इसलिए जीरो को टेन से मल्टीप्लाई किया जीरो ही आएगा। इसी तरीके से हम देखेंगे फोर साइन में यहाँ पर सैटर्न है, फोर साइन में पॉइंट वन है और सैटर्न के लिए गुणाकार फाइव है, तो इस वन को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये ऑलरेडी किस तरीके से निकाला जाता है मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं, तो यहाँ पर मैं उसको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा। आपको शोध पिंड निकालने का तरीका वहाँ आना चाहिए। यहाँ पे मैंने ये निकाल के दिखा दिखाया हुआ है, तो आप इसको यूज करेंगे हम यहाँ पर। ये राशि पिंड 122 आया और ग्रह पिंड 22 आया, तो राशि पिंड ग्रह पिंड का मैंने थोड़ा सा ब्रीफ में यहाँ पे आपको बताने की कोशिश की है। ऑल्दो ये ऑलरेडी आप जाके देखिए शोध पिंड किस तरीके से निकालते हैं। तो मैं timing of marriage के लिए अब शोध पिंड के बाद की बात हम करेंगे आज, आज की क्लास में, timing of marriage के लिए। तो पहले चार स्टेप को ध्यान से सुन लें। आप किसी भी मोबाइल ऐप से नेटिव के शुक्र या वीनस का भिन्नाष्टक वर्ग या अष्टक वर्ग निकाल लें, उसमें त्रिकोण शोधन लगाएं, उसके अंदर एकाधिपति शोधन लगाएं। दोनों शोधन लगाने के बाद हम उसका शोध्य पिंड निकाल लेंगे और शोध्य पिंड निकालने के बाद का मैं आपको मेथड बता रहा हूं, बहुत ही सटीक मेथड है timing of marriage के लिए। तो शोध पिंड किस तरीके से निकालता है उसके लिए आप अष्टक वर्ग की प्लेलिस्ट पर जाए इसी चैनल में और आपको पूरा शोध पिंड निकालना उससे आ जाएगा। बहुत आसान मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। तो timing of marriage के लिए हम क्या करेंगे, जो वीनस का जो भी शोध पिंड आया है यहाँ पर देख लीजिए, उसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई शोध पिंड बाई नंबर ऑफ बिंदुज इन सेवेंथ फ्रॉम वीनस। तो वीनस से सेवेंथ में जो भी बिंदुज आ रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर वीनस इस कुंडली के अंदर एक्चुअल में वीनस है हमारा, ये नाइन साइन में यहाँ पर वीनस है, तो वीनस नाइन साइन में है। तो हमें क्या करना है, नाइन साइन में देखिए वन पॉइंट है, वीनस से क्या लिख रहे हैं हम, सेवेंथ पॉइंट में जो भी बिंदु है, सेवेंथ फ्रॉम वीनस। तो सेवेंथ में जो भी बिंदु होंगे वीनस से, यहाँ पर हमने देखा वीनस नाइन साइन में, तो यहाँ से सेवेंथ में हम जाएंगे, उसके अंदर आपके जो भी बिंदु हैं सेवेंथ फ्रॉम वीनस, आपका क्या लिख रहे हैं हम फॉर्मूले के अंदर देखिए, मल्टीप्लाई शोध पिंड बाई नंबर ऑफ बिंदुज इन सेवेंथ फ्रॉम वीनस। तो सेवेंथ फ्रॉम वीनस टू बिंदुज हैं एक्चुअली इसके भिन्नाष्टक वर्ग में नेटिव के।
टू बिंदु हैं उसको हम शोध पिंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये 288 आ जाएगा। तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, आपने जो भिन्नाष्टक वर्ग बनाया है उस भिन्नाष्टक वर्ग के अंदर वीनस की पोजीशन से सेवेंथ हाउस में जो भी बिंदु हैं, भिन्नाष्टक वर्ग में जाना है, शोधन के बाद जो बन रहा है उसमें नहीं जाना, भिन्नाष्टक वर्ग में वीनस से सेवेंथ हाउस में जो भी बिंदु हैं उनसे आप शोध पिंड को मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये 288 आ गया। यदि मैं इस नेटिव का भिन्नाष्टक वर्ग निकालूं तो भिन्नाष्टक वर्ग में वीनस से सेवेंथ हाउस में टू बिंदु हैं, तो उससे मैंने इसको मल्टीप्लाई कर दिया, 288 आ गया। इसको 27 से डिवाइड कर दीजिए। 27 से डिवाइड करने पर क्वोशेंट आएगा और आपका रिमाइंडर आएगा। यहाँ पर क्वोशेंट 10 आ रहा है, रिमाइंडर 18 आ रहा है। आंसर क्या है? Wherever Jupiter will transit through this 18, जो रिमाइंडर आ रहा है उस नक्षत्र से ट्रांजिट करेगा, इस केस में ज्येष्ठा से, और इट्स ट्राइन। ट्राइन का मतलब क्या होगा? ज्येष्ठा एक्चुअली बुध का नक्षत्र है, तो बुध के किसी भी नक्षत्र से, अश्लेषा और रेवती से ट्रांजिट करेगा तो उस नेटिव की मैरिज हो जाएगी। कितना सिंपल है। I am repeating it again. First of all you have to find the शोध पिंड। शोध पिंड निकालने के लिए क्या करना है, आपको वीनस का भिन्नाष्टक वर्ग लेना है, उसमें आपने त्रिकोणा शोधन करना है, एकाधिपति शोधन करना है, शोध पिंड का फॉर्मूला लगाना है, शोध पिंड निकाल लेना है। अब आपको क्या करना है, जो वीनस कुंडली में जिस भी भाव में, उससे सातवें भाव में शुक्र के भिन्नाष्टक वर्ग में जो भी बिंदु है बगैर किसी शोधन के जो है भिन्नाष्टक वर्ग ओरिजिनल, उससे आप शोध पिंड को मल्टीप्लाई कर दें। जो भी फिगर आता है उसको 27 से डिवाइड करें और डिवाइड करने पर जो रिमाइंडर आएगा वो आपको बताएगा कि किस नक्षत्र से जुपिटर के ट्रांजिट होने पर नेटिव की मैरिज होगी। वो नक्षत्र और उसका ट्राइन, ट्राइन का मतलब वो जिस भी ग्रह के नक्षत्र है उस ग्रह के तीनों नक्षत्रों से जब भी जुपिटर ट्रांजिट करेगा नेटिव की मैरिज हो जाएगी। देखिए कितना सटीक फॉर्मूला है। समझने में आने में उन लोगों को दिक्कत हुई होगी जिन्होंने कि पूरा अष्टक वर्ग नहीं देखा है, तो ये मेरी पहले से ही आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अष्टक वर्ग पूरा देखें, कंप्लीट सीखें। उससे पहले यदि आप इसे कर भी रहे हैं तो आप कर नहीं पाएंगे, कोई यूज नहीं है, फिर आप इसे ना भी देखें तो कोई बात नहीं है। अब आता है मंथ of marriage आप निकालना चाहते हो, ये हम यहां से कैलकुलेट करेंगे। मल्टीप्लाई शोध पिंड of Venus with number of bindus in seventh from sun in भिन्नाष्टक वर्ग ऑफ वीनस, मतलब उसी शुक्र के भिन्नाष्टक वर्ग में जहां पे सन है उससे सातवें भाव में जो बिंदु है उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। टाइमिंग के लिए हमने वीनस से सेवेंथ देखा था और मंथ के लिए सन से सेवेंथ भाव में जो भी बिंदु हैं, जैसे यहां पे मैं देखूं तो सूर्य एक्चुअली इस कुंडली के अंदर एट साइन में है यहां पर, तो भिन्नाष्टक वर्ग में यहां पर इस टू साइन में जो भी बिंदु होंगे, ये तो आफ्टर शोधन है ये जो मैंने बिंदु लिखे हुए हैं, मगर जो ओरिजिनल भिन्नाष्टक वर्ग में सन से सेवेंथ भाव में जो भी बिंदु हैं उनसे आपको मल्टीप्लाई कर देना है इसको शोध पिंड को। 432 आया, इसको आप 12 से डिवाइड कर दो, तो 12 से डिवाइड करने पे क्वेश्चन 36 आया, रिमाइंडर 0 आ गया।
क्वोशेंट आ गया आपका। तो रिमाइंडर जीरो आने का मतलब है वो ट्वेल्व लेंगे। रिमाइंडर जीरो को आप क्या लेंगे? ट्वेल्व, क्योंकि ट्वेल्व को जब हम ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर जीरो होगा। तो यहाँ पे क्या लिख रहा है, when sun will transit through sign और its trine marriage will take place, means when sun will transit through, ये ट्वेल्व साइन मिल गया हमें। मीन राशि से जब भी सूर्य ट्रांजिट करेगा, जो भी रिमाइंडर जीरो का मतलब है ट्वेल्व, रिमाइंडर वन का मतलब वन है, टू का मतलब टू है, थ्री का मतलब थ्री है। तो जब भी हम इसको ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर वन से लेकर ट्वेल्व, वन से इलेवन आएगा या जीरो आएगा। तो जब भी रिमाइंडर जीरो आ रहा है इसका मतलब ट्वेल्व साइन। तो सन जब भी ट्वेल्व साइन या इसके ट्राइन में ट्रांजिट करेगा, मतलब फोर एंड एट में, तो देखिए आपको पता चल जाएगा उस नेटिव का किस महीने में मैरिज होने वाली है। When sun will transit through sign or its trine, marriage will take place, means when sun will transit through four eight twelve sign, marriage will take place provided that MD and AD are favorable. क्योंकि सन तो फोर एट ट्वेल्व साइन से हर साल ट्रांजिट करेगा तीनों साइन से, तो वो मंथ आपको बता सकते हो। अब नेटिव को आप जब प्रेडिक्शन दे रहे हो तो आप आइडिया लगाओगे कि इस नेटिव की मैरिज किस महीने में हो सकती है। तो आप देखोगे कि सन जब भी चार आठ बारह राशियों से ट्रांजिट करेगा, कैंसर साइन से करेगा, स्कॉर्पियो से करेगा या मीन राशि से करेगा, तब नेटिव की मैरिज होगी। तो बहुत ही इजी टेक्निक है, मैं एंड में बिल्कुल ब्रीफ में इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। फिर से मेरी रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक इसको पूरी सीरीज को नहीं देखा है, अष्टक वर्ग के इलेवन वीडियोस हैं और आप अष्टक वर्ग पूरी तरह से इसमें मास्टर हो जाएंगे। बहुत सारी टेक्निक्स मैंने एक्सप्लेन की हुई हैं, तो आप इस पूरी सीरीज को अच्छे से एक बार देख लें। timing of marriage बहुत ईजी है इस तरीके से। सबसे पहले आप वीनस का भिन्नाष्टक वर्ग लेंगे, वो किसी मोबाइल ऐप से ले लें, उसमें आप त्रिकोण शोधन, एकाधिपति शोधन करने के बाद उसका शोध पिंड निकालेंगे। शोध पिंड निकालने के बाद आपको टाइम करना है मैरिज को, तो शोध पिंड को आप वीनस से सातवें भाव में जो बिंदु है उनसे मल्टीप्लाई करोगे, जो भी फिगर मिलेगा, लाइक यहाँ पे टू एटी एट आया, उसको आप ट्वेंटी सेवन से डिवाइड करेंगे, जो रिमाइंडर होगा it will give you the number of nakshatra, जिससे वो जब भी ट्रांजिट में जुपिटर उसको इन्फ्लुएंस करे या उसके ट्राइन को इन्फ्लुएंस करे। ट्राइन का मतलब उसी ग्रह के बाकी दोनों नक्षत्रों से भी ट्रांजिट करेगा, नेटिव की मैरिज हो जाएगी। आपको मंथ निकालना है तो हमें क्या करना है, वही शोध पिंड को सूर्य जिस भी भाव में उससे सेवेंथ भाव में भिन्नाष्टक वर्ग में जो भी बिंदु है, भिन्नाष्टक वर्ग आपको वही वीनस का या शुक्र का ही लेना है। तो शोध पिंड को आप उस उन बिंदुओं से मल्टीप्लाई कर दोगे। इसको बारह से डिवाइड करेंगे, राशि बारह राशियां होती हैं उससे डिवाइड करेंगे, तो रिमाइंडर जो भी आएगा उस राशि और उसके ट्राइन में जब भी सन ट्रांजिट करेगा, तब उस नेटिव की मैरिज हो जाएगी। जैसे यहाँ पे ट्वेल्व आया था उसका ट्राइन फोर एंड एट होगा, वन आया होता तो उसका ट्राइन होता एक पाँच नौ। उनसे जब भी सूर्य ट्रांजिट करेगा तो नेटिव की मैरिज हो जाएगी। उम्मीद है आपको ये अच्छी लगी होगी टेक्निक। मैं अभी एंड करूंगा अष्टक वर्ग सीरीज को और मूर सीरीज शुरू करने वाला हूं। आप अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर डालिएगा आपको मेरी ये कंप्लीट सीरीज कैसे लगी। पूरी एस्ट्रोलॉजी आपको इस चैनल पर मिलने वाली है। आप केवल इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इंतजार करें। नमस्कार।